Okay, आज जो हम टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं that is the pathogenesis of diabetic ketoacidosis, very important topic. Now what happens in diabetic ketoacidosis, ये एक कॉम्प्लिकेशन है जनरली टाइप वन डायबिटीज़ का, होने में टाइप टू में भी हो सकता है। तो मान लीजिए एक पेशेंट है टाइप वन डायबिटीज़ का, उसको टाइप वन का तो ट्रीटमेंट इंसुलिन होता है। क्यों लेना पड़ता है इंसुलिन टाइप वन में? क्योंकि बीटा सेल्स जो होते हैं टाइप वन वाले पेशेंट के बीटा सेल्स बिल्कुल ख़राब हो जाते हैं, उसको इंसुलिन बाहर से लेना पड़ता है। अब मान लीजिए मेरे पास में एक पेशेंट था टाइप वन का, उसने क्या किया कि इंसुलिन लेना बंद कर दिया। अगर वो इंसुलिन लेना बंद कर देगा तो अब देखिए क्या होगा, जब वो खाना खाएगा तो वहाँ से ग्लूकोज तो एब्जॉर्ब होकर ब्लड में तो आ जाएगा। अब ब्लड में ग्लूकोज बढ़ेगा और ये ब्लड से ग्लूकोज जाना था टिश्यू के अंदर, मसल्स के अंदर, एडिपोज टिश्यू में, वहाँ यूटिलाइजेशन होना था और वो फैसिलिटेट करता था इंसुलिन। लेकिन अब इंसुलिन तो है ही नहीं, क्योंकि वो बाहर से ले ही नहीं रहा है और उसके बीटा सेल बना नहीं रहा है, तो इस पेशेंट में इंसुलिन की डेफिशिएंसी है। अब क्या होगा, क्योंकि ये ग्लूकोज अंदर नहीं जा सकता तो ये ग्लूकोज के लेवल ब्लड में बढ़ने लग जाएंगे। अब जैसे जैसे ब्लड में ग्लूकोज के लेवल बढ़ेंगे, अब ये टिश्यू जो है, टिश्यू में तो ग्लूकोज नहीं जा रहा है, इसको एनर्जी नहीं मिल रही। ये टिश्यू जो है एक्स्ट्रा हेपेटिक टिश्यू, ये लीवर को बोलेंगे कि हमें आप एनर्जी भेजो। लीवर बोलेगा, liver is mother of all organ. Liver क्या करेगा, लीवर अपने बॉडी के जो फैटी एसिड्स है उसको कट करना चालू करेगा, बीटा ऑक्सीडेशन करके एसिटाइल कोए बनाएगा, एसिटाइल कोए को पैक करके दो मॉलिक्यूल को कीटोन बॉडी बनते हैं। अब लीवर के अंदर ये कीटोन बॉडी बनेंगे, ये कीटोन बॉडी ब्लड से होते हुए घूमते हुए अल्टीमेटली उस टिश्यू तक जाएंगे, वहां जाके वो अनपैक होगा और कीटोन बॉडी जब अनपैक होगा उसमें से दो मॉलिक्यूल एसिटाइल को के निकलेंगे, जो आपने बायोकेम में पढ़ा है, क्रेब साइकिल चलाएंगे, क्रेब साइकिल से एनर्जी मिलेगा, तो हमारा काम हो जाएगा। तो ये जो पेशेंट है टाइप वन डायबिटीज़ वाला, ये जब इंसुलिन छोड़ेगा इसको एक दो दिन तक तो कुछ नहीं होगा, क्योंकि लीवर सब चीज़ों का ध्यान रखेगा, कीटोन बनाता जा रहा है, कीटोन बॉडी आ रहे हैं और आके जो एनर्जी प्रोवाइड कर रहे हैं टिश्यू को। लेकिन अब आप कीटोन बॉडी देखेंगे तो मोस्ट कॉमन कीटोन बॉडी होता है बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटारिक एसिड, मतलब कि कीटोन बॉडी एक एसिडिक मॉलिक्यूल है। अभी तक तो देखने में ऐसा लग रहा है कि ketone body is like a energy pack, हमारे लिए बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन अब ये जो एसिडिक मॉलिक्यूल है इतने ज़्यादा ब्लड में होंगे तो पेशेंट को मेटाबॉलिक एसिडोसिस हो जाएगा। और क्योंकि एसिडोसिस जो डेवलप हुआ है कीटोन बॉडी की वजह से हुआ है and it's a complication of diabetes, so इसका नाम रख दिया हमने DiabeticKetoacidosis। अब इस पेशेंट को एसिडोसिस के सिम्टम आएंगे, जैसे कि इस पेशेंट को, पेशेंट को नोजिया, वॉमिटिंग, एब्डोमिनल पेन, ये सारी चीज़ें होने लग जाएगी। एक और कीटोन बॉडी प्रोड्यूस करता है लीवर बीटा हाइड्रोक्सीब्यूटरेट के अलावा एसीटोन। एसीटोन का जो नेचर होता है वो गैशियस मॉलिक्यूल है। जब ये गैस इसके अंदर आती है ब्लड के अंदर, तो ये गैस जब लंग्स के अंदर पहुंचेगी तो लंग्स का तो काम है गैस को बाहर फेंकना। तो ये एसीटोन जो होता है, जो डीके के पेशेंट होते हैं उनके अंदर एसीटोन जो होता है ब्रेथ से बाहर आ रहा होता है। एसीटोन की स्मेल होती है फ्रूटी, इसीलिए ऐसा बोला जाता है डीके के पेशेंट में फ्रूटी स्मेल ऑफ ब्रेथ होगा। इसके साथ साथ में क्या हो गया, आप देखिए इस पेशेंट का जो ग्लूकोज का था वो यूटिलाइजेशन नहीं हो रहा था, ग्लूकोज ब्लड में बढ़ रहा था। अब ग्लूकोज ब्लड में बढ़ेगा तो ग्लूकोज क्या करता है, जहां पे भी ग्लूकोज होता है वो तो वाटर को एब्जॉर्ब कर लेगा। तो क्योंकि ब्लड की ऑस्मोलैरिटी ज़्यादा थी उसने वाटर को एब्जॉर्ब कर लिया था। अब ये सारा जो वाटर और ब्लड जो है, ये जब वॉल्यूम ब्लड का बढ़ जाएगा, ये जब किडनी में जाएगा, किडनी इसको फिल्टर करके बाहर फेंकने की कोशिश करेगा। इसलिए डीके वाले पेशेंट में कंटिन्यूस वाटर लॉस भी होता रहता है, इसीलिए डीके का पेशेंट को डिहाइड्रेशन बहुत ज़्यादा होता है, right? So this is all about the pathogenesis of DKA. In subsequent, uh, video we will talk about the more about the investigation part and the management part, right? Thank you.